हेलो दोस्तों तो कैसे हो आप सभी स्वागत है आपका आज की नई वीडियो में तो आज आपके लिए लेके आए हम टोयटा हाई राइडर का कम्प्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो को लास तक देखना है योदि आपको सारी इन्फॉर्मेशन जाननी हो तो देखते हैं आए के कम्प्लीट हाई राइडर का रिव्यू तो आपके सामनी है टोयटा हाई राइडर जिसको लोग आज कल विनी फॉर्च यूरर के नाम से भी बुला रहे हैं तो आए इसके बारे में डेटेल्स को जानते हैं यह आपको दस लाख लतालिक अजार रुपे से स्कार्टिंग है इसकी एक शोरूम और लगबग 18,000,000 रुपे तक जाती है दो मोडल्स में आपको यह प्रेफर होती है एक हमारा पैट्रोल है और दूसरा है हाई पैट्रोल है जिसकी हमारी जो माइलेज है वो लगबग 21 के आसपास है और प्लस जो हमारी जो हमारी जो इसका है इसका है लगबग 28 के आसपास की उसकी एवरेज है तो आई इसकी डेटेल्स देखते हैं फ्रंट से स्टार्ट करते हैं तो यह सामने देख सकते हो आपको डेटा इनर्म लाइट दे रखी है जिसमें आपको इंडिकेटर्स का उप्शन भी दे रखा है इसी के नीचे देखते हैं त आपको ब्लेक फिनिश में फ्रंट नशा दे रखा है अणिस बीच में में देखते हो तो आपको टोटा का लोगो मिल जाता है जो कि इसमें सिलवर फिनिश में मिलता है नीचे की तलफ चलते हैं हमको आपको तो यह देख सकते आपको इसके काफी अच्छी ब्रोड ग्रील प्यान ब्लैक पिनिश ने इसके ज़स्ट उपर देखते हो तो आपको 360 डिगरी कैमरा मिल जाता है क्योंकि यह वेरियंट है तो आपको इसमें 360 कैमरा ओफर होता है जब साइड में देखते हैं तो आपको headlamps की placement मिलती है जो कि आपको projector मिल रहे हैं इसी के नीचे देखते हैं तो आपको क्या है यह भी है यह पे आपको प्यानु ब्लैक निश मिल रही है तो आगे से एक दम यह बहुत muscular और बहुत attractive लग रही है तो एक बार इसका engine और देख है यह देख सकते हो आप यह petrol variant है तो इसमें आपको 1500cc का petrol engine मिल रहा है जो लगबग 101 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है और 136 newton meter का टॉर प्रोड्यूस करता है यह देख सकते हो आपको कितना heavy bonnet मिल रहा है टोटा की है तो आपकोस आपको अच्छी चीज ही मिलेगी तो पीछे की तरफ चलते हैं तो आपको कि निकाले की जरूरत भी नहीं है उपर आपको roof rails मिल जाते हैं तब पीछे की तरफ चलते हैं तो आपको एल्डी टेल लेम्स ओफर होते हैं उसके नीच चे देखते हैं तो आपको वी मोडल जो इसका है वो प्रेफर लिखा हुआ है यह नियो ड्राइब मॉडल है यह अपना बीच में आप देख सकते हो औरोटा का लोगो सिल्वर फिनिश स्टिप के साथ दिया हुआ आपको एदर आपको अर्बन क्रुजर की 直ृड खी बैजिन गाती है यहां पर अपने को कैम combining जाता है पीछ के अपने को पारकिंगी संसर मिल जाते हैं इधर ऐसक यह टो इसारि अपर लेक्टर होफर किया हुआ है जित अड ही नीचे आपको रॉंड शक्र किया हूआ है उ आहां यहां पर आपको करने आप्शन मिल जाता है सब्सक्रास अब Penis करने चाल है लगन में लगन डिजीटल मिलता है मतलब स्पीडो मेटर है जो अपने को अनलोग मिल रहा है बाकि सारी चीजे हमें एक छोटी सी माइडी दे रखी है बीच में डेशबोर देख सकते हो आपको एकदम इस पर भी सॉफ्ट टाच दिया हुआ है सामने अपने को 10 इंच की टस्क्रीन मिल रही है उपर आपको और डिविंग आयार बीम मिल रहा है यह रात के टाइम काफी अच्छी चीज़ है जो कोई लाइट लगती है न वह अपने को लाइट नहीं लगने देती इदर नीचे देख सकते हो आपको आपको आटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल रहा है नीचे आपको 120 वाट का अपने को चार्जर का ऑप्शन मिल रहा है इदर साइड में आप देख सकते हो आपको यूएसबी पोर्ट भी मिल रहा है ऑटोमेटिक है तो इसलिए आपको यह गेर लिवल मिल रहा है और आपको हेंड ब्रेक मिल जाती है और काफी अच्छा आपको आमरेस्ट यह वाए एक बार इसका स्पेश देख लेते हैं तो यह देख सकते हो काफी अच्छा डीसेंट स्पेस अच्छा भी नहीं बोल सकते मतलब काफी ठीक ठाक स्पेश दिया हुआ है यह आपको इसका ग्लव बॉक्स मिल जाता है स्टोरेज के लिए इस अधर आपको एसी के वै है उसमें आप मतलब अपना एयर को कंट्रोल कर सकते हैं इधर भी आपको सॉफ्ट दिया हुआ है साइड दोर्स पे भी यह ब्लेक प्यान फिश में दिया हुआ है सीट्स देख सकते हो आप अल इन ब्लेक मिल रही है आपको एक्स्ट्रा इस वेरियंट में आपको एक्स्ट अच्छा फीचर हो चुका है कि लोग इस चीज़ को देखके भी काफी गाडिया लेते हैं इधर साइड में आपको ग्रेब हैंडल मिल जाते हैं तो यह चीज़े देखी आपने एक बार पीछे इसका शीटिंग पोस्चर भी देख लेते हैं देखो कितना अच्छा है मतलब थाई सपोर्ट देख सकते हो कितनी अच्छी है लेग रूम स्पेस अच्छा मिल जाता है मैं एक चीज़ दिखानी भूल गया था आपको देखो मतलब थाड़ साउंड कितनी अच्छी है इसकी तो उससे अंदाजा लग सकता है कि कितनी हैपी होगी देखो एक बार दुबा इतार hero रूम कितना अछ़ा मिल रहा है आपने को थाई सपोर्ट देख सकते हो आ ईफ कि आपको फॉल जाता है जिसमें आपको धो पहर दो को ऑपौर्डर दिये हुय मैं इदर आपको ग्रेंद दूरे है Ia Aκι आपको लीडिग रिले गार मिल जाता है और पीछे अपने को सी पीछे आपको एक चार्जर स्लॉट दिया हुआ है इधर आप देख सकते हो आपको एक लेंप दिया हुआ है लाइट जैसे आप रात को कभी सामान रखते हो तो इसमें यूज आएगी लगग आपको 375 बीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है पर यही गाड़ी यदि आप अच्छा है बहुत अच्छा भी नहीं गोल सकते हैं तो इसके नीचे देख सकते हो आपको टार मिनता है एक्स्टा यह वही सेम उसी साइज में जो अपने को टार मिल रहे है आर 17 में मिल रहा है 215 और 60 आश्यार दी हुई है यहां पर आप कुछ भी चीज प्लेस कर सकते है दोनों साइड आपको अप्शन दिया हुआ है तो यह देखा अपने हाई राइडर का रिद्यू कैसे लगी आपको वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें क्या चीज अची लगी वह जरूर बताएं और इसके बारे में और भी कोई आपको डेटेल जाननी हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में राजिंदर टोयटा का आपको नमबर मिल जाएगा जो कि कहां पर अपना नाधद्वारा में है तो हाँ पर भी आप नमबर लेके कॉंटेक्ट कर सकते हो थैंक्यू तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वी प्री कर 2 आरTrora कर अपकोछी के अावारा में हैं गी आपको दो कि कहेंगा हैं मभी आपको धर बनी हो कि लिए टे टीकि णो कि वात एंट आल कि पतराओयान के इा तो कि अभरूशल और येशई हो धी खी जए तो तो कि अरूशल कहई टीए